आप सभी को जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो आज फिर सुनाते हैं laddu gopal की एक ऐसी सत्य घटना जिसको सुनकर आपके दिल में भी laddu gopal के प्रति श्रद्धा भक्ति भाव और बढ़ जाएगा। तो ये सत्य घटना मेरे साथ शेयर की है दिल्ली से प्रतिमा जी। प्रतिमा जी बताती हैं कि उनके घर में laddu gopal है जिनकी वो बहुत अच्छे से मन से सेवा करती हैं, लेकिन उनके laddu gopal एक दिन कुछ ऐसा चमत्कार करते हैं, ऐसा करते हैं कि वो देख के रह जाती हैं। मतलब ये तो उन्होंने सुना था और ये सच बात भी है कि जो भी अपने घर में laddu gopal रखे हुए हैं, जो उनकी भक्ति से, श्रद्धा के साथ, भाव के साथ उनकी सेवा करते हैं, तो उनके जो laddu gopal हैं ना, वो कोई ना कोई अनुभूति ज़रूर कराते हैं। लेकिन अभी तक इनके laddu gopal थोड़ी बहुत ऐसे कुछ ऐसी लीलाएं थीं जो होती रहती थी, लेकिन ऐसी लीला उन्होंने कभी नहीं की थी जिसको देख के मतलब उनके तो बिल्कुल ऐसा लगता है कि ये क्या है, ये क्या कर दिया लाल, ऐसे करके उनके मन में जो भाव आया। तो क्या होता है, मतलब वो दृश्य देख के ना वो चौंक सी जाती हैं कि ये क्या है, अभी तो मैंने ऐसे किया, अब ये ऐसे कैसे हो गया। वो ये होता है कि शुरू से बताती हूँ मैं कि laddu gopal ये जो है प्रतिमा जी वो रखे हुए थे, उनके एक बेटा भी है जिसकी कि वो मतलब उनका दिनचर्या जो है बच्चे के साथ में laddu gopal को भी वो बेटे के भाव में ही रखती हैं। तो दोनों की बड़े अच्छे से कुछ भी बनाना खाना सब कुछ laddu gopal की कृपा से सब बहुत अच्छा चल रहा था। भगवान की दया से उनकी जो परिस्थिति है वो भी बहुत अच्छी है, सब कुछ बहुत अच्छा है। और ये सब प्रतिमा जी कहती हैं ये हमारे laddu gopal की कृपा से है। जब से मैं laddu gopal से जुड़ी हूँ, जब से मैंने laddu gopal की सेवा करनी शुरू की है, तब से मेरे जीवन में जो बदलाव आया है ना, इसको मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकती। इतनी मन में संतुष्टि, इतनी मतलब अंदर से इतना अच्छा महसूस होता है, इतनी भगवान के पास बैठो तो इतनी पॉजिटिव एनर्जी आती है, मतलब किसी से दुनिया से कोई वो नहीं, किसी तरह की कोई बैर नहीं, किसी तरह का कोई मतलब हमको ना तो किसी की सुननी है कि किसी की चार बातें सुनो और फिर उनको सुनाओ, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस मेरा पूरा टाइम जो बिज़ी जो रूटीन हुआ है laddu gopal के आने से, तब से मैं तो ये कहती हूँ कि laddu gopal ने मेरा जीवन बदल दिया है। क्योंकि हर औरत का रहता है कि जब तक मतलब वही होता है ना कि खाली दिमाग शैतान का घर, लेकिन जब से laddu gopal की सेवा तो उनका दिमाग भी खाली नहीं रहता, पूरे टाइम कुछ ना कुछ laddu gopal का ही चलता रहता है। और ये बड़े बड़े संत साधु महात्मा भी कहते हैं कि जो भगवान की सेवा में भक्ति में पड़ जाता है ना, उसको दुनियादारी से फिर दुनिया के प्रपंच से कोई मतलब नहीं रहता है, सिर्फ उनका भक्ति। एक बार तुम भक्ति की राह में चलोगे, भगवान अपने आप आपको उस राह में और बढ़ाते जाएंगे और आप भक्ति के मार्ग में बढ़ते जाएंगे। तो ऐसे ही प्रतिमा जी के साथ हो रहा था। लेकिन एक दिन कुछ ऐसा होता है कि क्या करती हैं कि इनका जो बेटा है, बेटा मतलब अभी है 10-11 साल का है, उसका क्या होता है कि वो भी जैसे ये सेवा करती हैं ना, स्कूल सुबह जाती हैं, तो इन्होंने बहुत अच्छे संस्कार दिए हुए हैं अपने बच्चे को। सुबह जब वो स्कूल जाता है तो नहा धो के, बड़ी कुछ नहीं कर पाता है तो कोई नहीं, वो कहती हैं कि कुछ नहीं कर पाते हो तो मत करो तुम बैठ के सेवा, लेकिन भगवान को, सूर्य भगवान को जल चढ़ा दो, भगवान को, कन्हैया जी को प्रणाम कर दो, बस इतनी ही कर दो, इतना भी बहुत है। तो उसका रूटीन है, वो रोज़ भगवान की सेवा करके, मतलब सेवा का मतलब कि जल चढ़ा के तुलसी माता में और सूर्य भगवान को ही जाता है। अब एक दिन क्या होता है, लेकिन एक बात और है कि जिसके घर में laddu gopal होते हैं, भगवान उनकी हर प्रकार से मदद करते हैं, कभी कोई अनहोनी नहीं होने देते। ये आप इस बात को मान के रख लीजिए। और अगर कुछ होता भी है तो वो तो कहते हैं ना कि भाग्य में जो लिखा है वो तो होना ही है। और उनकी laddu gopal की इतनी प्यार से सेवा करती थीं वो, कभी-कभी ना जैसे अगर वो नहीं सुला पाती थी, उनका बेटा laddu gopal को बहुत भाव से सुला देता था। अगर जैसे अभी पीरियड के टाइम पे जैसे अगर वो नहीं कर पाती हैं, हस्बैंड लेट आ रहे हैं ऑफिस से, तो उनका बेटा वो सेवा वो कर देता था। अब एक दिन क्या होता है कि ये laddu gopal को सुलाती हैं, मतलब उनका बेड लगाती हैं, उनको अच्छे से, बहुत अच्छे से उनको सुलाती हैं, रजाई उड़ाती हैं, सब कुछ बहुत अच्छे से करके सुला के चली जाती हैं। बेटे को सुला देती हैं क्योंकि स्कूल जाना होता है। तो वो सो गया। अब ये रात में उठती हैं, अजीब सी इनको बेचैनी सी होती है, पता नहीं ऐसा क्या लग रहा था। रोड में है तो कुत्ते खूब भौंक रहे थे, तो इनको लगे कि पता नहीं आज क्या हो रहा है, इतनी मतलब मुझे भी अजीब सी बेचैनी हो रही है, और है तो कुत्ते भी इतना ज़्यादा भौंक रहे हैं। तो ये उठती हैं और दरवाज़ा खोल के देखते, मतलब बालकनी में जाती हैं, बालकनी में देखते तो बहुत सारे कुत्ते भौंक रहे थे, क्योंकि ठंड का टाइम चल रहा था, हो सकता है उनको ठंड लग रही हो। फिर ये इनको अब उठ ही गई थी, वो बहुत ज़्यादा रात, मतलब आधी रात की बात है, 2-2:30 की बात। अब ये टाइम ऐसा होता है कि ना तो उठ ही सकते, अब उठ के भी इतने 2:30 बजे रात से उठ के भी क्या करेंगे कि अगर जैसे 4 बजे, 4:30 या 3:30 का टाइम हो तो चलो एक बार आदमी सोच ले कि चलो अब उठ गए हैं तो उठे ही जाएं, अब ये तो उठ भी नहीं सकते। अब ये सोचती हैं कि चलो पानी पी लेती हूँ। अब जब ये किचन में जाती हैं, देखती हैं तो इनकी गैस खुली हुई थी। गैस कैसे खुली हुई थी कि इन्होंने दूध पकाने के लिए रात में सोने से पहले रखा हुआ था, और दूध पकाने के लिए रखा था, सिम में कर दिया था दूध को।
मतलब पकाते टाइम पे, और वो सिम बिल्कुल जब बहुत ज़्यादा सिम में हो जाता है ना तो पता भी नहीं चलता ये गैस का मतलब गैस कब बुझ जाती है, जो वो हो जाता है। तो इन्होंने ध्यान भी नहीं दिया, इनको लगा कि वो बंद, कभी-कभी माइंड से निकल जाता है, हर औरत के साथ ऐसा होता है कभी ना कभी। तो ऐसे ही उस दिन उनके साथ भी हुआ और ये भूल गई गैस बंद करना। अब वो जो रात में इनको बेचैनी हो रही थी, कुछ घबराहट वैसा हो रहा था कि कुछ तो हो रहा है। अब जब ये आके देखती हैं पूरे किचन में स्मेल स्मेल भरी हुई थी उसकी गैस की। अब ये देख के रह जाती हैं कि हे भगवान, बहुत बचा लिया, मतलब बताओ कुछ भी हो सकता था, गैस खुली हुई थी, स्मेल पूरी भरी हुई थी गैस की, कुछ भी हो सकता है। ऐसी छोटी छोटी गलतियां होती हैं जो कि अनहोनी करा देती हैं। और वो आके भगवान को, अपने laddu gopal को बहुत धन्यवाद देती हैं कि laddu gopal तूने बचा दिया आज मुझे। मतलब ऐसे ही जो भक्त होते हैं ना, उनके साथ कभी कोई इस तरीके की अनहोनी नहीं हो पाती। किसी ना किसी वजह से आप उस काम के लिए जो अगर गलत हो भी रहा है, ऐसा कुछ हो जाएगा कि वो होते होते रह जाती हैं बातें, गलत नहीं हो पाता आपके साथ। तो ऐसे ही हुआ इनके साथ, प्रतिमा जी के साथ। अब एक दिन तो और ऐसी घटना घटती है कि पूछिए मत कि वो क्या था। वो ऐसी उनके laddu gopal जो हैं वो ऐसी लीला करते हैं कि ये तो मन प्रफुल्लित उनका, मतलब शब्दों में नहीं बता पा रही थी कि उस दिन तो ऐसा हुआ, ऐसे चमत्कार किया मेरे लाल ने, मेरे laddu gopal ने, कि मैं तो देख के रह गई। क्या होता है कि रात में जो इनका रूटीन था, रात में जब भोग लगाना, उनको laddu gopal को सुलाना, फिर बच्चे को सुलाना और सो जाना, मतलब यही जो रूटीन था। एक दिन क्या होता है, वो उस दिन की बात बता रही हूँ कि जिस दिन उन्होंने ये चमत्कार किया था। क्या हुआ था कि रात में ये बहुत अच्छे से, ठंड का टाइम चल रहा है, तो वो एक दो रजाई उठाना, उनको अच्छे से सुलाना, लोरी गाना, जो भी मतलब जैसे हर एक laddu gopal की मैया जो करती हैं वही वो भी कि सुलाई और उनके पास पानी रख के चली गई कि सोने के लिए, अपने बेटे को भी वैसे सुलाने के लिए। अब रात में इनकी फिर अजीब से जो भी उनको लगा हो, रात में उठ के देखती हैं, ऐसा लगता है मतलब नींद नहीं आ रही थी, क्या है समझ में नहीं आया। फिर ये किचन में आती हैं पानी पीने के उससे, और जब ये किचन में आती है, किचन के पास ही इनका मंदिर था जिसमें कि laddu gopal मतलब हैं। तो वो जब वो वहाँ पे आके देखती हैं, जो कि इन्होंने बिस्तर में उनको बिठाया था, अच्छे से सुलाया था अपने हाथों से, जो कि रोज़ सुलाती हैं, लोरी गा के सुनाया था, लेकिन जब वहाँ पे ये जाके देखती हैं, उसी पलंग में रजाई चारों तरफ से ढकी हुई और उनका जो laddu gopal है, उनके जो लाला हैं बैठे हुए, ऐसे मतलब ये देख के तो वो अचंभित रह जाती हैं कि ये क्या है।
मतलब समझ में नहीं आ रहा था कि मैं तो इतनी अच्छे से सुला के गई, क्या है और है तो क्यों ऐसा, मतलब laddu gopal क्या हो गया, क्यों ऐसे बैठो, मतलब देख के वो रह जाती है, उनको तुरंत गोदी में लेती हैं और फिर बाद में उनको सहलाती। जैसे अपन एक छोटे से बच्चे को, अगर बच्चे को नींद नहीं आ रही तो अपन तुरंत उसको गोदी में लेते हैं ना, बिठालते हैं, फिर उसको पुचकारते हैं, उसके ऊपर हाथ फेरते हैं, पूछते हैं क्या हुआ बेटा, क्या क्यों नहीं सो रहा है, नींद नहीं आ रही, जो भी। तो इसी भाव से जो एक laddu gopal के भक्त होते हैं, जो उनकी सेवा करते हैं, जो उनको पुत्र के रूप में मानते हैं, उनका भी भाव ऐसे ही होता है। तो वो उनको गोदी लेती हैं, बहुत लाड़ लड़ाती हैं उनके साथ और पूछती हैं, पूछते पूछते उनको ऐसे आंसू आ जाते हैं कि क्या हुआ, सो क्यों नहीं रहा, उठ के कैसे बैठ गया। जब वो देखती हैं मतलब कि उनकी जो दो रजाई तो उन्होंने उठाया, मतलब पतले पतले एक ब्लैंकेट वो जो अपन ऊन के बना लेते हैं ना वो, और एक पतली सी रजाई। लेकिन क्या था कि ठंड उस दिन ज़्यादा थी और उनकी जो मोटी वाली रजाई थी जिनको कि ये इस टाइम पे ठंड में उड़ाती हैं, वो रजाई ये उड़ाना भूल गई थी। अब इनके मन में देखो ये भगवान है, ये वैसे मुंह से बोल के नहीं, लेकिन ऐसी छोटी छोटी ना अनुभूतियाँ कराते हैं। कहते हैं ना कि आपके laddu gopal जागृत हैं कि नहीं, ये यही वजह होती है, यही ये संकेत होते हैं laddu gopal के। तो वो उनके मन में तुरंत आया कि ये सो क्यों नहीं रहा इसको। तो जैसे ही वो ऐसे पूछ रही थी, ऐसे वो हो रहा था, तुरंत उनकी आंखों में ऐसे आंसू आ जाते हैं। और जब वो ध्यान से वो करती हैं तो उनको याद आता है कि अरे आज तो मैं मोटी वाली रजाई उड़ाई नहीं हूँ, मतलब इसका मतलब ये कि इसको रात में ठंड लगी, ये ठंड की वजह से सो नहीं पाया। और उसको गले से लगा के अपने laddu gopal को बहुत वो करती हैं कि मुझे मतलब मैं भूल गई लड्डू, और मैं तुझे रजाई उड़ाना भूल गई, तुझे रात में इतनी ठंडी लगी, तू सो नहीं पाया था, मुझे माफ़ कर दे, चल मैं तुझे अच्छे से सुला देती हूँ। फिर उनका पलंग बिछाती हैं, जो laddu gopal का पलंग था वो पलंग बिछाती हैं, उसमें गद्दा बिछाती, मतलब प्रॉपर तरीके से फिर से अच्छे से वो करके। और जो छोटी वाली रजाइयाँ थी उनको, क्योंकि ठंड इस समय इतनी ज़्यादा हो रही ना, और ये अनुभूतियाँ laddu gopal, ये कोई मनगढ़ंत कहानियाँ नहीं होती, ये वो हर भक्त समझ सकते हैं जिनके laddu gopal अनुभूति कराते हैं। और जो laddu gopal को एक भाव से, एक श्रद्धा के साथ उनकी सेवा करते हैं, जिन्होंने laddu gopal रखा हुआ है, तो उनके laddu gopal इस तरीके की अनुभूति कराते हैं, जैसे कि ये प्रतिमा जी के laddu gopal ने कराई। फिर वो प्रतिमा जी बहुत अच्छे से अपने लाल को, अपने laddu gopal को रजाई उड़ाती हैं, जो मोटी वाली रजाई थी, और उनको लोरी गाते हुए उनको सुला देती हैं कि मतलब वो अपने आप को वो भी समझती है, सोचती हैं कि देख आज मैं मोटी वाली रजाई नहीं उड़ा पाई। और ये मेरा लाल जो है इतनी पता नहीं कितनी देर से बैठा हुआ है, उसको नींद नहीं आ रही थी। तो वो जो बेचैनी हो रही थी, उनको नींद नहीं आ पा रही थी, वो यही इशारा था कि आओ तुम और देखो मुझे, मुझे ठंड लग रही है और मुझे रजाई उड़ा के जाओ, जो कि वो पानी पीने ना आती और ना वो देख पाती। लेकिन जो laddu gopal हैं वो ऐसी अनुभूति कराते हैं और अपने भक्त को बीच बीच में ऐसे संकेत देते रहते हैं। तो बोलो laddu gopal की जय। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट सत्य घटना के साथ। जब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much full watch करने के लिए। राधे राधे।